नमस्कार, मैं आपका मित्र सर्वमित्र। मसला है अब हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर या उनकी सरकार के किसी मंत्री या उनकी पार्टी के किसी नेता को यह दावा नहीं करना चाहिए कि उनकी सरकार किसानों को MSP दे रही है। फैक्ट पे बात करेंगे, हम आपको दिखाएंगे वो कैसे कि किसानों को MSP नहीं मिल रही है। दूसरा, हरियाणा के डिप्टी सीएम dushyant choutala के जो पिताजी हैं अजय चौटाला, क्या अब वक्त नहीं आ गया है कि उनको अपनी जेब में से वो इस्तीफा निकाल लेना चाहिए और उस पर गौर करना चाहिए? क्योंकि वो कई बार बोल चुके हैं कि dushyant choutala और उनकी पार्टी के जितने भी विधायक हैं जो सरकार को सपोर्ट कर रहे हैं, उन सब का इस्तीफा उनकी जेब में है। इस पर बात करेंगे। तीसरा, डीएपी की बहुत बड़ी किल्लत है हरियाणा में, मारामारी चल रही है, लाइनें लगी हुई हैं, किसानों को डीएपी खाद नहीं मिल रही है। और चौथा, जो अभी फसल खराब हुई थी बारिश की वजह से, आंधी की वजह से, उसके मुआवजे का ऐलान किया था सरकार ने, गिरदावरी करवाई जाएगी, लेकिन बहुत सारे किसान परेशान हैं कि कुछ नहीं हो रहा, जिसको लेकर वो आज हिसार में इकट्ठा भी हुए। चार बड़े मुद्दे हैं, तीन चार, ये किसानों से जुड़े हुए हैं, सरकार से जुड़े हुए हैं, और वो सरकार जो हरियाणा में है दो पार्टियों की, बीजेपी और जेजेपी की, जो सरकार कई बार ये दावा कर चुकी है, जब MSP की बात आती है, जब नए कानूनों में MSP की बात आती है तो बीजेपी के नेता और जेजेपी के नेता ये बड़ा दावा करते हैं कि हरियाणा सबसे ज्यादा फसलों की MSP दे रहा है, दाना दाना खरीदा जाएगा, किसान की फसल MSP पर खरीदी जाएगी। लेकिन यहां हकीकत कुछ और है। बाजरा की खरीद की बात करते हैं। ये रसीद देखिए, ये ओरिजिनल रसीद है, हमने कंफर्म किया है, जिस आड़ती ने ये रसीद बनाई है उससे भी कंफर्म कर लिया है। खरखौदा की अनाज मंडी में ये बाजरा बिका है, ग्यारह सौ इक्कीस रुपए प्राइवेट बाजरा बिका है। और आज भी हमने कंफर्म किया, उनका यही कहना था कि ग्यारह सौ, साढ़े ग्यारह सौ, बारह सौ, साढ़े बारह सौ रुपया यही रेट है, बोली पर बाजरा बिक रहा है। तो ये रसीद है ग्यारह सौ इक्कीस रुपए। MSP कितना है? बाईस सौ पचास रुपए। अब ग्यारह सौ इक्कीस में से आप सरकार का छह सौ रुपया जोड़ दीजिए, जो कुछ दिन पहले मुख्यमंत्री साहब ने कहा कि भावांतर भरपाई के तहत प्रति क्विंटल किसानों को छह सौ रुपया उनके खाते में डाला जाएगा। अब ग्यारह सौ इक्कीस प्लस छह सौ कर लीजिए, कितना हो गया?
सतारह सौ इक्कीस रुपए और बाईस सौ पचास रुपए में से इसको घटा दीजिए तो पांच सौ उनतीस रुपए का घाटा, सीधा सीधा घाटा किसान को हो रहा है प्रति क्विंटल। उसकी भरपाई कौन करेगा? हरियाणा सरकार में बैठे लोग बड़ा दावा करते हैं कि वो MSP दे रहे हैं, बाजरे की MSP साढ़े बाईस सौ रुपया है, लेकिन यहां किस रेट पर बिक रहा है वो आपने देखा, ग्यारह सौ इक्कीस रुपए। हमने कई जगह से कंफर्म किया है। बहुत सारे किसानों को तो रसीदें मिलती ही नहीं है। ये रसीद है और ये सिर्फ एग्जाम्पल है आपके सामने किस रेट पर बाजरा जो है बिक रहा है। सरकारी खरीद तो शुरू ही नहीं हुई है। हमने आड़ती से पता किया कि वो अभी तक कोई सरकारी खरीद शुरू नहीं हुई है। जो सरकार कह रही थी कि 25% तो वो किसानों से बाजरा खरीदेगी, वो भी खरीद शुरू नहीं हो रही है। तो ये हालत है किसानों की, ये हालत है किसानों की। एक तरफ सरकार के दावे और एक तरफ हकीकत जो मंडी में बाजरा बिक रहा है। अब ये जो घाटा है पांच सौ उनतीस रुपए का, ये और भी बढ़ सकता है। ये घाटा कौन पूरा करेगा, ये सवाल है जो हरियाणा के मुख्यमंत्री को देना है, हरियाणा के उप मुख्यमंत्री को देना है, जो MSP देने का दावा करते हैं। ये सीधा और बड़ा सवाल है। दूसरा, जब नए कानूनों की बात करते हैं, सवाल किए जाते हैं सरकार से, सवाल किए जाते हैं जो बीजेपी को सपोर्ट कर रही है जेजेपी, कि आपको सरकार का साथ छोड़ देना चाहिए। तो उनकी जो पार्टी है जेजेपी के जो जितने भी तमाम बड़े लीडर हैं, dushyant choutala हो या अजय सिंह चौटाला, वो कई बार बोल चुके हैं कि MSP थी, है और रहेगी, और जब MSP किसान को नहीं मिलेगी तो वो सरकार का साथ छोड़ देंगे, यानी इस्तीफा दे देंगे। और अजय चौटाला कई बार बोल चुके हैं मंच के माध्यम से कि इस्तीफा उनकी जेब में है, dushyant choutala का। तो अब किसानों को MSP नहीं मिल रही, आपका 600 रुपया मिलाकर भी किसान को घाटा हो रहा है 500 से ज्यादा। तो अब वो वक्त नहीं आ गया है कि आपको जेब में से उस इस्तीफे को निकालकर सोचना चाहिए, विचार करना चाहिए कि वो वक्त तो नहीं आ गया है जिस वक्त की आप बात कर रहे थे कि अगर MSP नहीं मिलेगी तो फिर आप सरकार का साथ छोड़ देंगे, आप इस्तीफा दे देंगे, जो जो भी पद आपकी पार्टी के लोगों को मिले हुए हैं। ये दो बड़ी बातें हैं। अब आते हैं डीएपी की किल्लत है। हमारे पास वीडियोस हैं, लोगों ने हमें भेजे हैं वीडियोस। हम दो वीडियो पहले आपको दिखा देते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। ये देख लीजिए।
देखियो भाई ये डीएपी खाद लेने खातर क्यूकर लाइन लग रही है गाम के।
ये देखिए, ये देखिए सर्वमित्र जी, ये देखिए क्या हाल हो रहा है किसानों का, खाद नहीं मिल रहा। यहाँ पुलिस वालों से लाठियां बरसाई जाती हैं। देखो, देखो, ये देखो, ये देखो कैसे खड़ी है।
तो देखा आपने, दो जगह से ये वीडियो है, कितनी लंबी लाइनें लगी हुई हैं डीएपी लेने के लिए किसानों की। क्या पहले ऐसा हुआ है? मतलब ये भी दौर आ रहा है धीरे धीरे कि आप खाद लेने के लिए मतलब किसान दिन भर के लिए लाइन में लगे रहेंगे। डीएपी मिलेगी, कितनी मिलेगी? अभी गेहूं बीजने का जो है वो वक्त आ रहा है, आपको पता है गेहूं बीजते वक्त डीएपी की जरूरत होती है, तो डीएपी नहीं मिल रही है। ये एक और मसला है किसानों का। तीसरा मसला है, आज हिसार में, ये आप फोटो देख सकते हैं, हिसार में काफी किसान जमा हुए हैं। जो खराब फसल हुई उसके मुआवजे को लेकर वहां पर जो है लोग धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, किसान इकट्ठा हो रहे हैं। और हमें हर रोज फोन आते हैं किसानों के कि हमारी फसल की तो कोई गिरदावरी हुई नहीं है, हमारा नरमा खराब हो गया है, कपास खराब हो गई है और दूसरी फसलें खराब हो गई हैं। सरकार ने बोला था कि स्पेशल गिरदावरी करवाकर ये मुआवजा दिया जाएगा। सरकार में बैठे लोग तो ये भी कह रहे थे कि सिर्फ इतने घंटे में हम गिरदावरी करवा के मुआवजा देंगे, लेकिन कितने दिन बीत गए, किसानों को मुआवजा तो पता नहीं कब मिलेगा, मिलेगा या नहीं मिलेगा, गिरदावरी तक नहीं हुई है। गांव के लोग कहते हैं कि भाई पटवारी ने तो अपनी रिपोर्ट भी दे दी है, हमारे खेत में तो कोई देखने नहीं आया है। तो ये हालत है। ये तीन चार बड़े मसले हैं जो किसानों से रिलेटेड है। MSP, खाद की किल्लत, फसल का मुआवजा, और इन सभी के लिए सरकार में बैठे लोग बार-बार दावा करते हैं। जब कभी मीडिया सवाल करता है, जब कोई और सवाल उठाता है, तो सरकार में बैठे लोग बड़ा दावा करते हैं कि ये सब कुछ ठीक है, किसान बहुत खुश हैं हरियाणा में। और सरकार जो हरियाणा की सरकार है वो ये कहती है, दूसरे स्टेट्स की जो सरकार है उनसे कंपेयर करते हैं अपने आप को, ये देखो पंजाब में क्या है, हरियाणा में तो हम इतनी फसलों का MSP दे रहे हैं, ये देखो राजस्थान में क्या है, ये देखो दूसरी यूपी में क्या है, ये देखो वहां पर क्या है, हम इतना कुछ दे रहे हैं। लेकिन हकीकत क्या है वो आपके सामने हमने आज आपको दिखाई है। हमने वो रसीद दिखाई है कि बाजरा सिर्फ ग्यारह सौ इक्कीस रुपए बिक रहा है और सरकार ने MSP दी है बाईस सौ पचास रुपए। पहली बात तो सरकार हाथ खड़े कर गई कि सिर्फ पच्चीस परसेंट खरीदेंगे। दाना दाना खरीदने वाली सरकार सिर्फ पच्चीस परसेंट खरीदेगी, कब खरीदेगी ये भी कोई पता नहीं है।
दूसरा, भावांतर भरपाई के तहत 600 रुपया देंगे, वो देने के बावजूद भी किसान को 500 रुपए का घाटा हो रहा है। तो है ना बड़ी बात, है ना बड़ा मसला। तो जो किसान आंदोलन कर रहे हैं, जो कह रहे हैं कि MSP चली जाएगी, MSP कल को नहीं रहेगी, तो लगता है उनकी बात में दम लगता है कि बहुत दूर की हम ना सोचें, अभी नजदीक की सोच लेते हैं कि अभी से ही MSP किसानों को नहीं मिल रही है, है ना। और ये फैक्ट है, हम हवा में बात नहीं कर रहे हैं, हम कंफर्म करते हैं, हमारे पास फैक्ट्स होते हैं जिस पर हम बात करते हैं। आपने दो वीडियो देख लिए डीएपी के, ये रसीद आपने देख ली कि जो बाजरा बिका है ना, मसला बड़ा, और इसका जवाब किसको देना है वो भी आपको पता है। सरकार में बैठे लोगों को इस बड़े सवाल का जवाब जो है देना है। आपका क्या कुछ कहना है दोस्तों इस मसले पर, इस बड़े मसले पर आपने अपनी राय देनी है। कमेंट के माध्यम से आपने लिखकर भेजना है कि अभी आप क्या सोच रहे हैं। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा आप लोगों ने शेयर करना है, तमाम लोगों तक पहुंचे, सरकार में बैठे लोगों तक पहुंचे जो दावा करते हैं, जो वादा करते हैं। दूसरा, अगर आप चाहते हैं कि सही रिपोर्ट आप लोगों तक पहुंचे, सही ग्राउंड रिपोर्ट आप लोगों तक पहुंचे, हकीकत आप लोगों तक पहुंचे, तो फिर आपने इस चैनल यानी The Masla को लाइक, सब्सक्राइब, फॉलो जरूर करना है। फेसबुक पेज पर भी और यूट्यूब पर भी और the Masla dot com website पर भी फॉलो करना है, ताकि कोई भी मसला ना छूटे। हमारा जो अगला मसला हो, हमारा जो अगली वीडियो हो, हमारा अगला एनालिसिस हो, वो आप लोगों तक उसी समय पहुंच जाए। धन्यवाद, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, राम राम।